दोस्तों UIDAI के द्वारा Aadhar Card का नए वेबसाइट को लॉन्च कर दिया गया है, जहां से आप एक साथ बहुत सारे सर्विसेज का यूज कर सकते हैं। जैसे Aadhar Card डाउनलोड करनी हो, pvc aadhar card order करनी हो, pvc aadhar card की स्टेटस चेक करनी हो, या अपने नाम, date of birth, gender, address या किसी तरह का कोई भी करेक्शन करानी हो, या अपने Aadhar Card में लिंक बैंक स्टेटस चेक करनी हो, तो सारे काम आप Aadhar Card के नए पोर्टल से कर सकते हैं। तो इस वीडियो में मैं Aadhar Card के नए पोर्टल के सारे सर्विसेज को बताने वाला हूं, तो वीडियो को शुरू से अंत तक जरूर देखिएगा। इस वीडियो में हम आपको complete process step by step सभी सर्विसेज को बताएंगे। और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। दोस्तों, अपने मोबाइल या लैपटॉप में किसी ब्राउज़र को ओपन करना होगा और उसमें सर्च करना होगा my Aadhaar U I D A I dot G O V dot in. तो आपके सामने Aadhar Card के नए पोर्टल का पेज ओपन होके आ जाएगा। यहाँ से आप बहुत सारे सर्विसेज का यूज कर सकते हैं। तो करने के लिए अपने Aadhar Card को लॉगिन करना होगा। तो लॉगिन करने के लिए लॉगिन पे क्लिक कर देंगे। उसके बाद आधार नंबर को इंटर करेंगे और उसके बाद कैप्चा को इंटर करेंगे। आधार नंबर और कैप्चा इंटर करने के बाद सेंड ओटीपी पे क्लिक कर देंगे। सेंड ओटीपी पे क्लिक करने के बाद आपके Aadhar Card में रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पे एक ओटीपी जाएगा। उस ओटीपी को इंटर ओटीपी में इंटर करेंगे। ओटीपी इंटर करने के बाद लॉगिन पे क्लिक कर देंगे। लॉगिन पे क्लिक करने के बाद नए पोर्टल के सभी सर्विसेज ओपन होके आ जाएंगे। यहाँ सबसे ऊपर में लैंग्वेज का ऑप्शन है, आप यहाँ क्लिक करके जो आप लैंग्वेज चाहेंगे उस लैंग्वेज को यहाँ से सिलेक्ट कर सकते हैं। और लैंग्वेज के बगल में प्रोफाइल का ऑप्शन है, इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ से आपका Aadhar Card दिखाने लगेगा। और उसके बाद नीचे में फ्लिप आधार पे क्लिक करने पे आपके Aadhar Card के बैक साइड का पेज दिखाने लगेगा। और उसके बाद इसमें नीचे बहुत सारी सर्विसेज हैं, जैसे कि डाउनलोड आधार, यहाँ से आप अपने Aadhar Card को डाउनलोड कर सकते हैं। उसके बाद pvc aadhar card, आप यहाँ से अपने Aadhar Card को पीवीसी कार्ड में मंगा सकते हैं। उसके बाद अपडेट आधार ऑनलाइन, यहाँ से आप अपने Aadhar Card में name, date of birth, gender, address, language को चेंज कर कर सकते हैं। उसके नीचे बैंक लिंकिंग स्टेटस, उसके बाद जनरेट वर्चुअल आईडी, उसके बाद लॉक अनलॉक बायोमेट्रिक, उसके नीचे लॉक अनलॉक आधार, उसके बाद ऑफलाइन ई के वाई सी, उसके नीचे पेमेंट हिस्ट्री। तो यहाँ से आप इतने सारे सर्विसेज को यूज कर सकते हैं। जैसे कि अगर Aadhar Card को पीवीसी कार्ड में मंगानी हो तो order pvc कार्ड पे क्लिक कर देंगे।
उसके बाद नीचे जाएंगे तो नीचे जाने पे आपका फ़ोटो दिखाएगा। उसके बाद आपका डिटेल होगा। उसके बाद राइट साइड में नीचे में नेक्स्ट का ऑप्शन होगा, इस पर क्लिक कर देना होगा। नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद कंसेंट आएगा, I hereby confirm that I read and understood the payment and cancellation refund process, इस पर टिक कर देना होगा। उसके बाद राइट साइड में नीचे में मेक पेमेंट का ऑप्शन आएगा, इस पर टिक कर देना होगा। उसके बाद आपको यहाँ से पेमेंट करने का ऑप्शन आ जाएगा। यहाँ से आपको फिफ्टी रुपीज़ का पेमेंट करना होगा। ये पेमेंट आप क्रेडिट कार्ड से कर सकते हैं, नेट बैंकिंग से कर सकते हैं या वैलेट, पेटीएम, यूपीआई से भी कर सकते हैं। कार्ड से करने के लिए कार्ड पे क्लिक करेंगे। उसके बाद card number, expiry date, CVV, name on card को इंटर करके प्रोसीड करके अपने पेमेंट को कर लेंगे। उसके बाद अगर आपको अपने Aadhar Card में name, date of birth, gender, address किसी तरह का करेक्शन करना हो तो अपडेट आधार ऑनलाइन क्लिक करेंगे और यहाँ से how it work या कैसे काम करता है दिखाएगा। उसके बाद नीचे में प्रोसीड टू अपडेट आधार लिख के आएगा तो यहाँ प्रोसीड टू अपडेट आधार पे क्लिक कर देंगे और यहाँ से name, date of birth, gender, address जो आपको चेंज करना हो उस पर क्लिक कर लेंगे। उसके बाद प्रोसीड टू अपडेट आधार पे क्लिक कर देंगे। उसके बाद आपका नाम लिख के आएगा, उसके नीचे न्यू नेम का ऑप्शन आएगा। यहाँ से आप अपने नए नेम जो लिखना होगा उसको इंटर कर लेंगे। उसके बाद नेम करेक्शन के लिए सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट को सेलेक्ट कर लेंगे कि आप यहाँ से किस डॉक्यूमेंट को देना चाह रहे हैं। यहाँ बहुत सारा डॉक्यूमेंट का नाम आएगा, जो डॉक्यूमेंट आप यहाँ से देना चाहेंगे उस पर क्लिक कर लेंगे। और उसके बाद view detail and upload document पे क्लिक करके अपने डॉक्यूमेंट को अपलोड कर लेंगे। और उसके बाद राइट साइड में नीचे नेक्स्ट का ऑप्शन है, यहाँ से नेक्स्ट क्लिक कर देंगे। उसके बाद पेमेंट का ऑप्शन आएगा, वहाँ से पेमेंट करके अपने रिक्वेस्ट को सबमिट कर देंगे। उसके बाद इसी सर्विसेज में नीचे में पेमेंट हिस्ट्री है, तो पेमेंट हिस्ट्री पे क्लिक करके आप अपने Aadhar Card में जितने सारे पेमेंट किए हैं उस सभी हिस्ट्री को देख सकते हैं। सो दोस्तों, इस तरह आप इस नए पोर्टल को यूज कर सकते हैं। मैं आशा करता हूं कि वीडियो आपको अच्छा से समझ में आया होगा। अगर अभी भी कोई डाउट है तो कमेंट करके ज़रूर बताएं, और वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें ताकि ऐसे नए नए वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलते रहे।